नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं target crack exam. दोस्तों R R B N T P C परीक्षा की सत्ताईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को हुए दोनों शिफ्टों के जितने भी जीके, जीएस और करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के कलेक्शन लेके आपके सामने आ चुका हूं, जिसमें दोस्तों हम अस्सी में से पैंसठ प्लस क्वेश्चनों का यहाँ भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि इन क्वेश्चनों के साथ साथ उनके हम फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, क्योंकि हमारे द्वारा बताए गए फैक्ट्स में से रेगुलर हर एक शिफ्ट में तीन से चार से भी ज़्यादा क्वेश्चन आपके फंस रहे हैं, तो उसको दोस्तों पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए देर न करते हुए सीधे वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करके अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से मिल जाएगा, वहां पे जाके आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में दोस्तों आप हमारा R R B N T P C के ऑल इंडिया ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा वीडियो को, साथ में दोस्तों पीडीएफ में भी लिंक है, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे already thousand plus candidates available हैं। नेक्स्ट पहला क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिला था, संघई सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह जून दो हज़ार एक को संघई में। मुख्यालय आपका बीजिंग चीन है। सदस्य देश दोस्तों इसमें आठ हैं: चीन, भारत, पाकिस्तान, रूस, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ता, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान ताजिकिस्तान। दोस्तों अगर हम बात करें इसके भारत और पाकिस्तान दो हज़ार सत्रह में इस संगठन में पूर्ण सदस्य का दर्जा मिला था। दो हज़ार इक्कीस शंघाई शिखर सम्मेलन ताजिकिस्तान में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, चल जोड़ों पर दो हड्डियों के बीच पाई जाने वाली स्नेहक द्रव्य को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसको कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। अगर हम बात करें दोस्तों इसको ऑलरेडी ज्वाइंट फ्लूइड के भी नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कितनी सीट जीती थी? तो दोस्तों टोटल तीन सौ तीन सीट जीती थी और उसको दोस्तों सैंतीस दशमलव तीन छः परसेंट वोट मिले थे। अगर हम दोस्तों एनडीए की बात कर लें, बीजेपी पूछा था तो दोस्तों बीजेपी को तीन सौ तीन हो जाएगा। वहीं टोटल अगर हम इसकी जो ग्रुप पार्टी एनडीए मतलब जो कई पार्टियों के ग्रुप है जो बीजेपी को सपोर्ट करती हैं, तो टोटल तीन सौ तिरपन सीट थी। दोस्तों हम I N C Indian National Congress की बात कर ले, टोटल बावन सीटें उन्होंने जीता था। लोकसभा में पाँच सौ तिरालीस सीटों में से पाँच सौ बयालीस सीटों पर सात चरण में मतदान हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार विश्व कप में ओवरों को कम करने के पचास ओवर किस वर्ष किस वर्ष किया गया? तो दोस्तों ये किया गया था सोलह मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर को। पहला एक दिवसीय मैच पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उन्नीस में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था चौबीस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली दिल्ली में हुआ था दोस्तों, महात्मा गांधी की अध्यक्षता में। और दोस्तों मार्च दो उन्नीस सौ उन्नीस में बम्बई में खिलाफत आंदोलन का गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जेरसप्पा जलप्रपात को किस अन्य नाम से जानते हैं? तो दोस्तों इसको जानते हैं जोग जलप्रपात, शरावती नदी, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जी एस टी किस प्रकार का टैक्स है? तो दोस्तों ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है, मतलब अप्रत्यक्ष टैक्स है। जी एस टी का फुल फॉर्म होगा गुड्स एंड सर्विस टैक्स। शुरुआत हुई थी एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को एक सौ एकवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन चैम्बर युक्त हृदय वाला जीव कौन सा है? तो दोस्तों ये है आपका सैलामैंडर। अगर हम बात करें दोस्तों उभयचर के हृदय तीन चैम्बर युक्त जीव जीव होते हैं, मछली में दो चैम्बर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उड़ीसा का लिंगराज मंदिर किस वास्तुकला से निर्मित किया गया है? दोस्तों ये किया गया है कलिंग का वास्तुकला से। इसे ययाति केसरी ने ग्यारहवीं शताब्दी में बनवाया था। यह भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है, जो भगवान शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, मिशन शक्ति क्या है? तो दोस्तों सत्ताईस मार्च दो हज़ार उन्नीस को भारत ने मिशन शक्ति नामक एक ऑपरेशन कोड के साथ एक एंटी सैटेलाइट हथियार का परीक्षण किया। भारत उपग्रह रोधी मिसाइल क्षमताओं में चौथा राष्ट्र बन गया। अन्य देश हैं दोस्तों इस यू एस, चीन और रूस। मिशन शक्ति अभियान उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री, अगर हम मिशन शक्ति की बात करें तो उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी ने महिलाओं, बालिकाओं की सुरक्षा, सम्मान और स्वावलंबन के लिए मिशन शक्ति अभियान संचालित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेंट्रल असेंबली बम कांड किसने किया था? दोस्तों ये किया था आपका रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, आप देख सकते हैं आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली असेंबली में बम फेंका। पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट्स बिल के विरोध में बम कांड हुआ था। बम कांड को लाहौर षड्यंत्र केस के नाम से मुकदमा चलाया गया था। पटना कलम एक है। तो दोस्तों अगर हम बात करें पटना कलम एक प्रमुख आपकी जो चित्रकला शैली है, भारतीय चित्रकला शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, किसको वायु प्रदूषण कालिक सूट के नाम से भी जानते हैं? दोस्तों ये जानते हैं हाइड्रोकार्बन के अधूरे दहन से उत्पन्न अशुद्ध कार्बन कणों का एक द्रव्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सुभाष चंद्र बोस ने संयुक्त भारत की अस्थायी सरकार के गठन कहाँ किया था? दोस्तों ये किया था सिंगापुर में इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सलाका और शंकु कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो इसे पाई जाती हैं आंखों के दृष्टिपटल रेटिना में। यह एक प्रकार का प्रकाशग्राही कोशिकाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से आग्नेय शैल कौन सी है? तो दोस्तों डिपेंड करेगा ऑप्शन में क्या था। आग्नेय शैल की कुछ एग्जाम्पल हम बता जाते हैं, जैसे granite, basalt, pegmatite, bituminous E T C. Next question है आपका, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास पर, परियोजना के अंतर्गत ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर कहाँ तक है? दोस्तों हम ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर की बात कर लें तो पोरबंदर गुजरात से सिलचर असम तक है, जो कि दोस्तों तैंतीस सौ किलोमीटर है। वहीं दोस्तों अगर हम नॉर्थ साउथ कॉरिडोर की बात कर लें तो जम्मू कश श्रीनगर जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक है, तमिलनाडु तक, जो कि दोस्तों चार हज़ार किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांस, भोजपत्र वृक्ष, शीशम, सागवान किस वन में पाए जाते हैं? दोस्तों ये सारे आपके उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है, जो कि दोस्तों आर्द्र पर्णपाती वन की कैटेगरी में आते हैं। उदाहरण के लिए दोस्तों इसके कुछ अन्य हैं, साल, सागौन, शीशम, हर्रा, बहेड़ा, आंवला, सेलम, कुसुम, चंदन ई टी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन के नौवें महासचिव किस देश से हैं? रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। नौवें महासचिव एंटोनियो गुटेरस आपके पुर्तगाल से हैं। आठवें महासचिव ऑलरेडी पूछा जा चुका है, बान की मून दक्षिण कोरिया से थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार क्या है? तो दोस्तों संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है। चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा मौलिक अधिकार से संपत्ति के अधिकार को विधिक अधिकार अनुच्छेद तीन सौ ए में परिवर्तित कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार सोलह में भारत की प्रजनन दर क्या है? तो दोस्तों दो हज़ार सोलह में भारत की प्रजनन दर दो दशमलव तीन है। वहीं दोस्तों जनगणना दो हज़ार ग्यारह में भारत की प्रजनन दर दो दशमलव चार थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में वायु प्रदूषण रोकथाम अधिनियम कब लागू हुआ? दोस्तों ये लागू हुआ था आपका उन्नीस सौ इक्यासी में। वहीं अगर हम जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण की बात करें अधिनियम तो दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में लागू हुआ था? दोस्तों ये लॉर्ड कैनिंग के शासन में लागू हुआ था। अगर हम बात करें विधवा पुनर्विवाह अधिनियम छब्बीस जुलाई अठारह सौ छप्पन को लागू हुआ। भारत सरकार ने एक मई उन्नीस सौ इकसठ को दहेज निषेध अधिनियम पारित किया था। ये फैक्ट्स भी याद रखिएगा, आपके शिफ्ट में हेल्प कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार अठारह में किस राज्य के लोगों की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक थी? तो दोस्तों ये गोवा की थी, चार लाख अंठावन हजार भारतीय रुपए। वहीं दूसरे पे अगर हम बात कर लें तो दोस्तों ये दिल्ली है, और आपका इसके बाद दोस्तों सिक्किम। सबसे कम की बात कर ले तो सबसे कम दोस्तों बिहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सी आर वाई संगठन क्या है? दोस्तों सी आर वाई का फुल फॉर्म होता है चाइल्ड राइट्स एंड you. दोस्तों बाल अधिकार और आप सभी बच्चों के खुशहाल बचपन सुनिश्चित करने की दिशा में काम करने वाला संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौशल, अंग, काशी, वाजी क्या है? दोस्तों ये सारे आपके महाजनपद है जिनकी संख्या सोलह थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कुरुविंद या रूबी या माणिक रत्न की संरचना में क्या होता है? दोस्तों ये होता है आपका एल्युमिनियम और क्रोमियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाबरनामा किस भाषा में लिखी हुई है? तो दोस्तों बाबरनामा या दोस्तों इसको तुर्क ए बाबरी दोस्तों तुर्की भाषा में लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ए एल यू का फुल फॉर्म रिपीटेड क्वेश्चन है। ए एल यू होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। पवन ऊर्जा उत्पादन क्षमता में प्रथम राज्य कौन सा है? दोस्तों तमिलनाडु है। ऑलरेडी फैक्ट में कवर कर चुके हैं इसको। पुलित्जर पुरस्कार कौन देता है? दोस्तों ये आपका कोलंबिया यूनिवर्सिटी यू एस ए से ये मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका किस देश ने सरकार किस देश की सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में जलवायु परिवर्तन कार्रवाई के लिए दुनिया की पहली पानी के नीचे कैबिनेट बैठक आयोजित किया? दोस्तों मालदीव सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंत्योदय अन्न योजना के तहत बी पी एल परिवारों को कितना के जी गेहूं दिया जा रहा है? दोस्तों प्रारंभ में पच्चीस किलो प्रतिमाह प्रति परिवार को दिया जाता था, परंतु एक अप्रैल दो हज़ार दो को इसे बढ़ा के पैंतीस के जी प्रतिमाह प्रति परिवार कर दिया गया था। इस योजना की शुरुआत केंद्र सरकार ने दिसंबर दो हज़ार में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में भारत ने किस सबसोनिक क्रूसियर मिसाइल को लॉन्च किया? दोस्तों इसको लॉन्च किया निर्भय को। मैन्युफैक्चरर है इसका D R D O and Tata Motors Limited. Next question है केंद्र और राज्य के बीच हकटियों के बंटवारे के बारे में किस अनुसूची में वर्णित किया गया है? दोस्तों वर्णित किया गया सातवीं अनुसूची में, भाग नाइन। अगर हम बात कर ले संघ और राज्यों के बीच संबंध अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से एक सौ तिरसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कंप्यूटर या ईमेल में स्पैम का क्या मतलब है? दोस्तों स्पैम का मतलब है अवांछित संदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर के सभी कार्यों को संपादित कौन करता है? दोस्तों इसे करता है कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका भारत की विशाल भू आकृति है। दोस्तों ये है आपके प्रायद्वीपीय आकृति। मेढक का वैज्ञानिक नाम पूछा है दोस्तों तो राना टिग्रिना होता है।
जो कि ऑलरेडी हम फैक्ट्स में कवर कर चुके हैं पहले भी। अल हिलाल पत्रिका किसने चलाया था? तो दोस्तों ये चलाया था मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद द्वारा। साप्ताहिक उर्दू अखबार है उन्नीस सौ बारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I P L दो हज़ार बीस में पर्पल कैप सबसे ज़्यादा विकेट किसको मिला था? दोस्तों ये मिला था कगिसो रबाडा को, दिल्ली कैपिटल के हैं, तीस विकेट। ऑरेंज कैप की बात कर लें तो सबसे अधिक रन के लिए मिलता है के एल राहुल को मिला था दो हज़ार बीस में, पंजाब की टीम से हैं ये, छह सौ सत्तर रन बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मुद्रा राक्षस नाटक के रचयिता कौन है? दोस्तों विशाखा दत्त है, संस्कृत नाटक है ये। एग्जिम बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी भारत सरकार के स्वामित्व में उन्नीस सौ बयासी में। मुख्यालय मुंबई है। एग्जिम की बात कर ले, export import bank of India. Next question है, दो हज़ार छह में कौन सी योजना की शुरुआत की गई है? तो दोस्तों ये की गई है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय ग्रामीण योजना, ग्रामीण रोजगार योजना गारंटी अधिनियम दो फरवरी दो हज़ार छह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, दो हज़ार सोलह में सेकेंड महिला प्रधानमंत्री यूनाइटेड किंगडम की कौन बनी? तो दोस्तों ये बनी आपकी थेरेसा, दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस के लिए। अगर यू के की पहली महिला प्रधानमंत्री की बात कर ले दोस्तों मार्गरेट थैचर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अक्टूबर दो हज़ार बीस में सेबी के चेयरमैन कौन है? तो दोस्तों अजय त्यागी जी हैं। सेबी का फुल फॉर्म होता है security and exchange board of India. स्थापना बारह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दो हज़ार बीस में इसरो द्वारा लॉन्च अंतिम उपग्रह कौन सा है? तो दोस्तों यह है India India's communication satellite C M S zero one, सत्रह दिसंबर दो हज़ार बीस को यह लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो ए ओ ह्यूम ने किया था अठारह सौ पचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी तट का बंदरगाह कौन सा है? तो दोस्तों ये है तूतीकोरिन, तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों थेम्स नदी के किनारे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप का सबसे व्यस्त बंदरगाह कौन है? तो दोस्तों ये है रोटरडम, नीदरलैंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पूर्व से पश्चिम तक बहने वाली कौन सी नदी है? दोस्तों ऑप्शन में था नर्मदा और ताप्ती नदी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डी आर डी ओ द्वारा विकसित हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल कौन सी है? तो ऑप्शन में जो था वो अस्त्र सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रतिभा प्रहलाद किस राज्य का नृत्य है? दोस्तों ये आपका किस नृत्य का डांस है? दोस्तों ये आपका भरतनाट्यम का है, प्रतिभा प्रहलाद इसकी एक पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आर बी आई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों दोना पौला गोवा में है। क्षेत्रीय मुख्यालय मुंबई, कोच्चि और विशाखापट्टनम में। स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रकाशित कौन से समाचार पत्रिका है? तो दोस्तों जो ऑप्शन सही था वो था युगांतर पत्रिका पत्रिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा आश्रम गांधी जी द्वारा नहीं बनवाया गया? तो दोस्तों जो ऑप्शन में सही था वो है दोस्तों आपका पनवार आश्रम, वर्धा महाराष्ट्र, प्रणेता विनो विनोबा जी द्वारा बनवाया गया था। गांधी जी द्वारा द्वारा स्थापित आश्रम है आपका साबरमती, कोचरब आश्रम, टोस्ट्रॉय आश्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पैंथेरा प्रेडियस किसका वैज्ञानिक नाम है? दोस्तों आपका लेपर्ड का है। अगर हम बात करें टाइगर का साइंटिफिक नेम तो दोस्तों पैंथेरा टाइ, टाइग्रिस हो गया, और लायन की बात करें पैंथेरा लियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ब्रासिका रापा किसका वैज्ञानिक नाम है? दोस्तों खेती सरसों का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? दोस्तों गढ़वाली आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। भारतीय मूल के किस स्कॉटलैंड के नागरिक ने सबसे पहले ए टी एम मशीन को विकसित किया था? दोस्तों ये किया था जॉन एड्रिड शेफर्ड बर्न बरन ने उन्नीस सौ पैंसठ में। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो दोस्तों यह है सुकुमार सेन, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ अंठावन तक रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य की पहली निर्वाचित कम्युनिस्ट सरकार है? दोस्तों यह है आपकी केरल की, उन्नीस सौ सत्तावन में मुख्यमंत्री थे E M S Namboodiripad. Next question है आपका, लेड और सीसा का रासायनिक संकेत क्या है? दोस्तों ये आपका पी बी, परमाणु संख्या इसकी बयासी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा कहाँ पे है? दोस्तों ये फतेहपुर सिकरी में है, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सार्क का फुल फॉर्म। दोस्तों सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन, मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है। सदस्य देश आपके आठ हैं, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भारत, मालदीव, अफगानिस्तान, श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साथ में दोस्तों चौदहवां शिखर सम्मेलन दो हज़ार सात में अफगानिस्तान में आठ अफगानिस्तान इसमें दोस्तों आठवां सदस्य देश बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्वतंत्र रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई किस दिशा में रुकेगी? तो दोस्तों ये रुकेगी उत्तर दक्षिण दिशा में। दोस्तों ये रही आज जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, I hope आपको पसंद आए होंगे। तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा। वीडियो अच्छी और दोस्तों साथ में जो हमारा कुछ पी डी एफ के नीचे लिंक दिए गए हैं ग्रुप का और साथ में वेबसाइट्स का, उस पर आप विजिट करके चेक कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा यहाँ से हेल्प मिलेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले सेशन में, तब तक अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय।